बद्दी से नालागढ़ एन एच एक सौ पाँच मार्ग की हालत इन दिनों काफी खस्ता हो गई है। आए दिन एन एच एक सौ पाँच पर सड़क हादसे भी पेश आ रहे हैं। नेशनल हाईवे पर जगह जगह गड्ढे पड़ चुके हैं। इन गड्ढों को भरने के लिए प्रशासन की लापरवाही सामने आई है। हाईवे पर पड़े गड्ढों को सीमेंट इंटरलॉक टाइलों से भरने पर दो पहिया वाहन चालकों को खतरा पैदा हो गया है। इस बारे में लोगों ने मांग की है कि यहां पर इन गड्ढों को भरने के लिए ठंडी लुक का प्रयोग किया जाना चाहिए। याद रहे कि नालागढ़ से बद्दी के बीच नेशनल हाईवे को फोर लेन बनाने का कार्य शुरू हो चुका है। इसी दौरान नेशनल हाईवे पर पड़े गड्ढों से वाहन चालकों के साथ यहां से गुजरने वाले लोगों को भी भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इस बारे में रोड सेफ्टी क्लब नालागढ़ के प्रधान पिंकी राणा ने बताया कि नालागढ़ से बद्दी तक सड़क में पड़े गड्ढों को भरने के लिए सीमेंट की इंटरलॉक टाइलों का प्रयोग किया जा रहा है, जिसके कारण वाहन चालकों, खासकर दो पहिया वाहन चालकों के लिए जानलेवा हो सकता है। उन्होंने बताया कि इस बारे में विभाग के अधिकारियों को भी सूचित किया गया है, लेकिन इसके बावजूद भी गड्ढों को भरने में इंटरलॉक टाइल का प्रयोग किया जा रहा है। इस बारे में खेड़ा के वार्ड सदस्य ने बताया कि खेड़ा पुल के पास बहुत खतरनाक गड्ढे हैं, जिनमें कई बार लोग दुर्घटनाग्रस्त हो चुके हैं। खेड़ा निवासी आशा वर्कर मंजू तथा खेड़ा पंचायत के वार्ड सदस्यों ने बताया कि टाइलों को गलियों में लगाते देखा था, लेकिन अब रोड में खड्डों को इन टाइलों से भरते पहली बार देख रहे हैं। अब देखना यह होगा कि प्रशासन कब अपनी नींद से जागता है या फिर किसी बड़े हादसे का इंतजार कर रहा है।
देखिए, प्रशासन अपनी मर्जी करी जा रहा है। अब टाइलें हमने तो देखी थी गलियों में पहले, अब रोड पर लगी, इसकी वजह से एक्सीडेंट होने का खतरे बहुत हो भी रहे हैं यहाँ पे। पर लेकिन प्रशासन को कौन कह सकता कुछ, अगर कहते हैं तो कोई मानता नहीं है। तो प्रशासन से हम यही बोलते हैं कि ऐसा काम ना करें। आगे तक बात पहुंचा दीजिए हमारी भी कि ये जो नए नए काम करें तो खड्डे पूरे करने हैं, तो यहाँ पे कोई और सिस्टम डाल लो ना, ये और कुछ प्रावधान निकालो, निकाल दिया यहाँ पे टाइलें लगा दी है। तो अगर एक्सीडेंट होए तो कौन जिम्मेवार है इसका? प्रशासन अपने ऊपर लेगा क्या ये जिम्मेवारी?
खेड़े में बुरा हाल है रोडों का, बहुत गड्ढे हैं, गड्डियां की बड़ी अच्छा हो रही है।
की वजह से बहुत एक्सीडेंट भी हो रहे हैं यहाँ पे, बहुत प्रॉब्लम है यहाँ पे, कई हादसा हो चुके हैं पुल पे।
मैं प्रधान road safety club Nalagarh Pinky Rana, जो कि आज मैं आपको आपके माध्यम से, इलेक्ट्रॉनिक के माध्यम से सरकार को और प्रशासन को अगवा कराना चाहता हूं कि नालागढ़ से जो बद्दी रोड है उस पे रोड के ऊपर खड्डे बहुत ज़्यादा पड़े हुए हैं और उसमें खड्डों में क्या है, ठेकेदार के थ्रू इन्होंने जो खड्डे भरे हैं वो उसमें जो टाइल लगी है, लॉकिंग टाइल लगाई है इन्होंने, वो एक्सीडेंट का खतरा है। कभी भी कोई गाड़ी के साथ ऐसी टाइल उछल के किसी गाड़ी वाले के, बाइक वाले के साथ या किसी पैदल चलने वाले के साथ लग सकती है और कोई कोई ऐसी कोई दुर्घटना हो सकती है, जो कि ये सरासर गलत है। उसमें बरसात के समय और भी इनके पास अल्टरनेट है कि वहाँ पे जो आजकल बरसात में जो है तारकोल पड़ रहे हैं, वो जो है इसमें पानी वाला जो कोई तारकोल होता है वो उसमें डाला जाए और इन खड्डों को भरा जाए। और इसमें जो इंटरलॉकिंग जो टाइल लगाई है ये बिल्कुल गलत है। ये आने वाले समय में किसी का भी एक्सीडेंट होने का संभावना है और हम चाहते हैं कि ऐसा जो है ये ना हो, किसी को दुर्घटना हो सकती है। अगर कोई ऐसा हुआ तो इसका जिम्मेवार जो है ये ये खुद होंगे। धन्यवाद।
Himachal plus news के लिए नालागढ़ से सुरेंद्र सिंह की रिपोर्ट।